खबरें वही जो दिखे।
मुंबई को प्रभावित करने की संभावना जताई जा रही है। आशंका जताई गई है कि यह मुंबई से 100 किलोमीटर दूर अलीबाग के तट से टकरा सकता है। मौसम विभाग ने इसके 3 जून को उत्तर महाराष्ट्र और दक्षिण गुजरात के तटीय इलाकों से टकराने की चेतावनी दी है और इसी के मद्देनज़र मुंबई प्रशासन की तरफ से लोगों को सावधानी बरतने के निर्देश दिए गए हैं। मौसम विभाग ने निसर्ग तूफान के बुधवार यानी 3 जून को मुंबई, मुंबई उपनगर, ठाणे, पालघर, रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग जिले के तटवर्ती इलाकों से गुजरने की आशंका जताई है। तूफान के दौरान 100 से 120 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा चलने की आशंका जताई गई है। बीते 100 से अधिक सालों में ये पहली बार है जब कोई तूफान मुंबई से टकरा सकता है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि राज्य ने जो तूफान अब तक झेले हैं ये उनसे कहीं ज्यादा तेज हो सकता है। आने वाले दिन तटीय इलाकों के लिए अहम दिन हैं। जो गतिविधियां खोली गई हैं उन्हें अगले 2 दिनों के लिए बंद किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और गुजरात के मुख्यमंत्री से तूफान को लेकर बात की है और केंद्र।